हेलो फ्रेंज्स दिस अपना याद वल्कम बाक टो योगोगन आज मैं आपको तीन हेरिस्टाल बताने वाली हूँ जो कि बहुत बैदरीन है आप इसे जरूर ट्राइ कीजेगा मैंने इसे बहुत ही इजी वे में स्टेप बास्टेप बताया तो चलिए विडियो स्टार्ट कर हमें सबसे पहले अपने बालों के थोड़े से सक्षन को लेना है और उसे लास्टिक के हेल्प से ताय कर देना है ताय करने के बाद हम इसे सेंटर से फ्लिप करेंगे फ्लिप करने के बाद हमें इसे टू पार्टमेंट डिवाइड कर देना है अपर एंड लोवर और अपर लोवर को हम रेगुलर ब्रीडिंग करेंगे इस तरीके से हम पूरे बालों के ब्रीडिंग में करने है तो बस 5-6 इंची करने है फिर इसके बाद हम टाय कर लेंगे और इसे भी सेम हमें फिलिप करना है फिलिप करने के बाद हम राइट से बालों के कुछ साक्षन को लेंगे और उसे इस होल से निकालेंगे लेफ्ट साइट भी हमें सेम प्रोसेस करना है और फिर हमने जो अपरेंट लोर सेक्षन लिया था उसमें से हमें लोर सेक्षन को पूल कर दीना है जिससे यह ताइट हो जाएगा अच्छी तरीके से आप और यह रहा हमारा हेर स्ट्राल बनके तयार है जालमर्टू इसके लिए भी हमें अपने बालों के हाफ सक्षन को टाई कर लेना है एक इलास्टिक के हाफ से फिर फाइब से पूर इंच के बाद हमें फिर से एक इलास्टिक टाई करनी है और अपने बालों को फिल्प कर देना है और फिर हम अपने अपर इलास्टिक के सेंटर से फिर से एक वर फिल्प करेंगे और हमें अपने पूरे बालों को फिल्प नहीं करना है इस तरहीं से फिल्प करना है तो यह हैर स्टैल बनके क्रियेट होगा ही यह रहा हमारा है स्टैल नमबर टू और यह रहा हमारा है स्टैल नमबर थ्री इसके लिए हम अपने दो लेफ्ट राइट बालों को निकाल लेंगे और बाकी सारे बालों को टाइ कर देंगे राइट साइड के बालों को हम दो पार्ट में डिवाइड कर देंगे सेम पूसेस हम लेफ्ट साइड भी करेंगे अफिर इसे हम टाइब कर देंगे अब फिर बच्चे बालों को भी हमें सेम इसी तरी से एक और बटाई करना है और फिर हम इसे अपर वाले से फिलिप कर देना है और फिर हम प्लच्चर या फिर बटाई हो उसे खोल देना है फिर हम इसे एक वार अगेन फिलिप करेंगे इसे और भी अच्छा लूप क्रियेट होगा और यह देखे हमारे हेरिश्चाल बनके तो या आर कितना सुंदर लग रहा है लाफ राइट्स दोनों तरफ से I hope आपको मेरी हेरिश्चाल पसंद आई होगी तो देर किस बार की मेरे वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चनल को सबस्क्राइब कीजिए और इसी तरह की हेरिश्चाल और देखने के लिए बेल आगन पर भी क्लिक करना ना भूले और कॉमेंट करके बदाईए आपको कौन से हेश्चाल सबसे ज्यादा पसंद आया और हाँ आप मेरी पीछली वीडियो देखने के लिए यहाँ पे क्लिक कर सकते है